Welcome students, we are covering the lecture series on Hindu law. और इसके पहले के लेक्चर्स में हम लोगों ने जॉइंट हिंदू फैमिली की मीनिंग, कोपार्सनरी और a difference between joint Hindu family and coparcenary को कवर कर लिया है। और Mitakshara लॉ ऑफ स्कूल के अकॉर्डिंग और दयाभागा लॉ ऑफ स्कूल के अकॉर्डिंग क्या कोपार्सनरी है, अलग-अलग क्या आइडियोलॉजी है, इन चीज़ों को हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। आज का टॉपिक हमारा है classification of a property under Hindu law. But जैसा कि दो schools, important school of Hindu law है, that one is Mitakshara and other is Dayabhaga. Mitakshara law of school it is the oldest form of school जिसका ही रिफॉर्मेटिव हुआ था दयाभागा स्कूल में। But Mitakshara law of school भी डिफ्रेंशिएट कर देता है प्रॉपर्टी को लेकर। वो बताता है कि क्या नाम है, प्रॉपर्टी के दो अलग-अलग कैटेगरी में रखा गया है। वो कहता है Mitakshara लॉ के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी भी दो तरीके की होती है। एक प्रॉपर्टी है ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज, दूसरी है अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। ठीक है, अब आज के क्लास में हम लोग इसी, इसी कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि Mitakshara लॉ के अकॉर्डिंग ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज वाली प्रॉपर्टी कौन सी होती है और अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज की प्रॉपर्टी कौन सी होती है। जैसा कि है, जैसे दो main school of Hindu law के हैं, Mitakshara एंड दयाभागा। ठीक है, दयाभागा के अकॉर्डिंग एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी और सेपरेट प्रॉपर्टी दोनों में डिफ्रेंशिएट नहीं रखा गया, बट Mitakshara लॉ अकॉर्डिंग क्या कहता है, यहाँ पे दो तरीके की प्रॉपर्टी की बात करता है। एक होती है सप्रतिबंधादया और अप्रतिबंधादया। दैट इज सप्रतिबंधादया मतलब ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज और अप्रतिबंधादया मतलब अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। तो जो Mitakshara स्कूल है वो डिवाइड करता है प्रॉपर्टी को दो क्लासेस में, एक है सप्रतिबंधादया ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज एंड अप्रतिबंधादया अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। मतलब ऐसी प्रॉपर्टी जहाँ पे कोई ना कोई ऑब्स्ट्रक्शन एज अ काम करेगा और ऐसी प्रॉपर्टी जहाँ पे कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा, कोई बैरियर नहीं होगा, कोई रुकावट नहीं होगी। तो जॉइंट हिंदू फैमिली या ancestral property in which the male issue, इसको समझें कैसे कि हम ऑब्स्ट्रक्टेड, ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज को समझने के लिए क्या करेंगे कि जॉइंट हिंदू फैमिली जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है, पैतृक संपत्ति होती है, जिसमें कोई एक मेल इशू है, जैसे कि son, grandson, great grandson, acquire an interest by birth, जहाँ पे वो बाय बर्थ यानी कि इन तीन जनरेशन में जहाँ पे बाय बर्थ राइट आ जाता है, उस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, अप्रतिबंधादया और अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। यानी दो तरीके की बताया गया जॉइंट हिंदू फैमिली की में Mitakshara लॉ के अकॉर्डिंग दो तरीके की प्रॉपर्टी हुई। पहली हुई ancestral property, joint Hindu family की प्रॉपर्टी, जिसे बोला गया अप्रतिबंधादया, अप्रतिबंधादया अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज, मतलब यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आएगा, कोई भी रुकावट नहीं आएगी। यहाँ पे जिस प्रॉपर्टी में वहाँ पे जितने कोपार्सनर्स हैं, सन, ग्रैंडसन, ग्रेट ग्रैंडसन, इन तीनों से जो सन को प्रॉपर्टी मिल रही है अपने ग्रैंड ग्रैंडसन से, उस प्रॉपर्टी में कैसा राइट है? बाय बर्थ राइट है। वहाँ पे किसी के बीच में किसी के थ्रू प्रॉपर्टी नहीं मिली, वहाँ पे डायरेक्ट ही राइट मिल जा रहा है, बाय बर्थ राइट मिल जा रहा है। तो ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? अप्रतिबंधादया, अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज या एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी या कोपार्सनरी प्रॉपर्टी, पैतृक संपत्ति। ठीक, वाइल जबकि सेपरेट और self acquired property of a person, किसी व्यक्ति की जो सेल्फ अर्निंग से, सेल्फ एग्जर्शन से जो प्रॉपर्टी बनी है, सेपरेट प्रॉपर्टी है, जिसमें जिसमें कोई भी राइट एक्वायर नहीं होता है बाय बर्थ, वो प्रॉपर्टी कौन सी होती है? सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होती है। Self acquired separate property of the such property of the person where there is a no right from the birth. Whereas जहाँ पे अप्रतिबंधादया में क्या था, अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज में क्या था, यहाँ पे बाय बर्थ राइट आ जाता है। ठीक, फिर क्या कहता है, जो सेपरेट प्रॉपर्टी है, सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, सच राइट इज एक्वायर, वो कैसे एक्वायर होता है किसी की सेपरेट प्रॉपर्टी में या सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी में, on the death of the last owner is called, इसे बोलते हैं सप्रतिबंधादया या ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। इट मीन्स जहाँ पे सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होगी वो कैसे मिलेगी, जब तक कि वो लास्ट ओनर है, जब तक कि उसकी डेथ नहीं हो जाती, और उसकी डेथ होने के बाद उसके हेयर्स को कैसे मिलेगी property, by the way of succession, by the way of inheritance. जब तक वो जीवित है तब तक वो प्रॉपर्टी कैसी है, ऑब्स्ट्रक्ट में है, ऑब्स्ट्रक्शन में है, और डायरेक्ट वहाँ पे बाय बर्थ राइट क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, सप्रतिबंधादया या ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। तो Mitakshara लॉ के अकॉर्डिंग ज्वाइंट हिंदू फैमिली में दो तरीके की प्रॉपर्टी होती है। पहली प्रॉपर्टी है सप्रतिबंधादया, दूसरी है अप्रतिबंधादया। अप्रतिबंधादया को अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोलते हैं और सप्रतिबंधादया को ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोलते हैं। और इसको डिटेल में समझते हैं। ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज मतलब क्या हुआ, जहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है, ठीक, the property to which the right accrue not by birth, जहाँ प्रॉपर्टी, जिस प्रॉपर्टी में जो अधिकार है, जो राइट है, वो उत्पन्न होगा ना कहाँ से, बाय बर्थ नहीं होगा, जन्म से उस प्रॉपर्टी में अधिकार नहीं होता। जैसे कि हम लोग कोपार्सनरी प्रॉपर्टी के लिए, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के लिए और Mitakshara लॉ ऑफ स्कूल में हम लोगों ने देखा था, जितने भी कोपार्सनर्स होते थे, सन, ग्रैंडसन, ग्रेट ग्रैंडसन, वहाँ पे प्रॉपर्टी में बाय बर्थ राइट होता था। तो एक ऐसी प्रॉपर्टी जहाँ पे बाय बर्थ राइट नहीं है, बट लेकिन on the death of the last owner, जो भी लास्ट ओनर है उसके पास प्रॉपर्टी है, उसकी डेथ के बाद ही उसके हेयर्स को प्रॉपर्टी मिलेगी। इट मीन्स वो लास्ट ओनर कैसा काम कर रहा है, एज अ ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है, इसलिए इस प्रॉपर्टी क्या बोला जाता है, ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोला जाता है, जिसे बोलते हैं सप्रतिबंधा दया। It is called obstructed because the accrual of right to its obstructed by the existence of the last owner. क्यों ऑब्स्ट्रक्शन है, क्यों अवरोध है इसके अंदर, क्यों बैरियर लगा है, क्योंकि अभी लास्ट ओनर सर्वाइविंग है, तो इसलिए क्या बोलता है इसे ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोला जाता है। Thus the property devolving on parents, जो पेरेंट्स को हो रही है, पेरेंट्स में डिवॉल्व हो रही है, ब्रदर्स में हो रही है, नेफ्यू में हो रही है, अंकल्स में, अंकल्स के थ्रू और अंकल नेफ्यू में हो रही है, upon the death of the last owner. कब हो रही है प्रॉपर्टी डिवॉल्व हो रही है, जो लास्ट ओनर है, जो लास्ट सर्वाइविंग ओनर है, उसकी डेथ के बाद वो जो प्रॉपर्टी मिलती है, ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोला जा रहा है, ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोला जा रहा है, सप्रतिबंधा दया बोला जा रहा है। These relative do not have any vested interest by birth, क्योंकि यहाँ पे राइट ही या बाय बर्थ नहीं है, इट मीन्स यहाँ पे वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं। दो तरीके के इंटरेस्ट होता है, एक होता है वेस्टेड इंटरेस्ट, एक होता है कंटिंजेंट इंटरेस्ट। वेस्टेड मतलब संपूर्ण रूप से एब्सोल्यूट इंटरेस्ट, यहाँ की बात कर जाते हैं। बट ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज में क्या होता है, यहाँ पे वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं होता, क्योंकि वो प्रॉपर्टी पे हमारा राइट ही बाय बर्थ नहीं है, ठीक है। Their right to it arise, जो राइट कब अराइज होता है, only on the death of the last owner. जब तक कि वो लास्ट ओनर है तब तक उसके लीगल हेयर्स को प्रॉपर्टी नहीं मिल रही है, ठीक है। In this way any property inherited by a male Hindu, तो अगर कोई भी प्रॉपर्टी जो इनहेरिट हो रही है कहाँ, किसको, एक मेल हिंदू को, किस रिलेशन से, फ्रॉम अदर देन, किससे, father, father's father and father's father's father, यानी कि फादर, ग्रैंडफादर या ग्रेट ग्रैंडफादर, ये कौन है, ये हमारे कोपार्सनरी में आते हैं। तो जो प्रॉपर्टी कोपार्सनरी के अलावा किसी और रिलेशन से डिवॉल्व हो रही है और किसी रिलेशन से इनहेरिटेंस में आ रही है, वो प्रॉपर्टी कैसी होगी, ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज होगी। तो ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज से क्या मतलब हुआ, सप्रतिबंधादय से मतलब क्या हुआ, एक ऐसी प्रॉपर्टी जिस प्रॉपर्टी पे बाय बर्थ राइट नहीं होता है, जिसमें वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं होता है, कंटिंजेंट है, कोई चीज़ें होनी बाकी है, कोई इवेंट होगा, हैपनिंग और non happening of event, it is possible that, ठीक। तो जब तक कि वो इवेंट हैपन नहीं होगा तब तक वो प्रॉपर्टी डिवॉल्व नहीं होगी। ये कौन सा इवेंट होगा, जब तक कि लास्ट ओनर अराइव सर्वाइव कर रहा है वो प्रॉपर्टी डिवॉल्व नहीं होगी। यहाँ पे लास्ट जो ओनर है प्रॉपर्टी का वो कैसा काम कर रहा है, एज अ ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है, इसलिए इसे बोला गया ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज या सप्रतिबंधा दया बोला गया, ठीक है। इसको एक इलस्ट्रेशन समझने की कोशिश करते हैं। जैसे लिखा है, A inherited certain property from his brother who died issueless. इसको डायग्राम बनाया जाता है। लेट सपोज एक ए पर्सन है, इस ए पर्सन को प्रॉपर्टी मिली है इसके बी से। A inherited certain property from his brother B. इस ए को प्रॉपर्टी मिली किससे? अपने भाई बी से। Who died issueless, इसका कोई भी चाइल्ड नहीं है, इशूलेस है। The inherited property in the hand of A, जो प्रॉपर्टी ए को बी से मिली है, ए को अपने भाई से बी से प्रॉपर्टी इनहेरिटेड मिली और बी क्या है? इशूलेस है, कोई इसका चाइल्ड नहीं है। तो जो inherit property in the hand of A, जो ए के हाथ में जो प्रॉपर्टी आई वो कैसी प्रॉपर्टी होगी? ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। किसके लिए? For the son of A. Let suppose अगर ए का सन है, अगर मतलब कि सन को अपने अंकल की प्रॉपर्टी कैसे मिलेगी? इट इज़ एन अंकल और नेफ्यू में कैसे प्रॉपर्टी डेवलप होगी? क्योंकि ए कैसा काम कर रहा है, ए एज अ ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है। तो कह रहे हैं क्या, the property in the hand of A for the son of A will be the property of obstructed heritage. किसके लिए? For the son of A. The son of A will inherit the property. Son जो है ए एस है, जब ए से प्रॉपर्टी कैसे इनहेरिट करेगा? From A, only after the death of A. जो लास्ट ओनर ए है, जब तक इसकी डेथ नहीं हो जाएगी तब तक एस उस प्रॉपर्टी को इनहेरिट नहीं करेगा। इट मीन्स यहाँ पे एक ऐसा काम कर रहा है, एज ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है, इसी को बोला गया ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज या सप्रतिबंधा दया। क्लियर है? फिर से समझने की कोशिश करते हैं एक बार। एग्जाम्पल कैसे समझ रहे हैं? यहाँ पे हम कह रहे हैं कि एक ए पर्सन है, लेट सपोज एक ए पर्सन है, इसको प्रॉपर्टी डिवॉल्व हुई अपने ब्रदर से, इनहेरिटेंस से मिली, और ब्रदर का कोई चाइल्ड नहीं है, इशूलेस है। जो प्रॉपर्टी बी से ए को मिली, ए के हाथ में जो प्रॉपर्टी आई वो ए के सन को प्रॉपर्टी कब मिलेगी? वो प्रॉपर्टी ए सन के लिए कैसी होगी? वो ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज होगी। जब तक ए जीवित रहेगा तब तक वो प्रॉपर्टी में नहीं मिलेगी ए के सन को। जैसे ही ए की डेथ हो जाएगी देन वो प्रॉपर्टी पे राइट आ जाएगा, एस का आ जाएगा राइट। और ऐसी प्रॉपर्टी पहले क्या होगी, मानी जाएगी? ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। क्यों? क्योंकि एक ऐसे काम कर रहा है, एज अ ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है। क्लियर है? ठीक, तो ये हमारा हो गया ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। Mitakshara ने बताया पहली प्रॉपर्टी कैसी है, ऑब्स्ट्रक्टेड है, संप्रतिबंधा दया है, ठीक है। यहाँ पे एज अ ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है। जो property other than father, grandfather, great grandfather, in relation के अलावा, इस इन संबंधों के अलावा किसी और रिलेशन से और संबंधों से प्रॉपर्टी मिल रही है, उस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलेंगे? ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। ठीक।
जैसे कि एक हो सकती है प्रॉपर्टी जो मैटरनल, दूसरा एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, एग्जाम्पल टू ले सकते हैं कि कोई प्रॉपर्टी है जो मैटरनल ग्रैंडफादर से मिल रही है, नाना जी से मिल रही है, मैटरनल ग्रैंडफादर से प्रॉपर्टी मिल रही है, जहाँ पे क्या उस सन का उस वहाँ पे राइट कैसा है, बाय बर्थ नहीं है, ठीक है, तो वो प्रॉपर्टी कैसे होगी, क्योंकि मैटरनल ग्रैंडफादर है, तब तक कि मदर को प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी, देन उसके बाद उसके सन को प्रॉपर्टी मिलेगी, तो ऐसी प्रॉपर्टी उसके लिए कैसी होगी, वो ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज है। क्यों? क्योंकि मदर एज अ ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रही है, जो, जो मैटरनल ग्रैंडफादर की होगी। जो दूसरा एग्जाम्पल हो गया हमारा। दूसरी प्रॉपर्टी है अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज, मतलब अप्रतिबंध। जैसे नाम ही से क्लियर है इसके, अनऑब्स्ट्रक्शन मतलब जहाँ पे किसी तरीके का ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा, जहाँ पे हमारा डायरेक्ट राइट होगा उस प्रॉपर्टी में, ऐसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलेंगे, अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोलेंगे। The property inherited from the father's father या फादर्स फादर्स प्रॉपर्टी, तो ऐसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोला जाएगा, अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोला जाएगा। The property in which a person acquire in interest, ऐसी संपत्ति, ऐसी प्रॉपर्टी जहाँ पे पर्सन का इंटरेस्ट है वो कैसे एक्वायर हो रहा है, बाय बर्थ। जबकि ऑब्स्ट्रक्शन में बाय बर्थ राइट नहीं था, वहाँ पे वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं था। जबकि अनऑब्स्ट्रक्टेड में क्या होगा, यहाँ पे हमारा बाय बर्थ जन्म से ही, जैसे कोपार्सनर का हम लोग पढ़ते हैं Mitakshara, क्योंकि Mitakshara लॉ के अकॉर्डिंग ही हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ प्रॉपर्टी देख रहे हैं, ऑब्स्ट्रक्ट, ऑब्स्ट्रक्टेड और अनऑब्स्ट्रक्टेड। तो अनऑब्स्ट्रक्टेड में क्या कह रहा है, ऐसी प्रॉपर्टी जहाँ पे इंटरेस्ट कैसा है, बाय बर्थ है, इज कॉल्ड अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज, जहाँ पे कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, जहाँ पे हमारा जन्म से ही अधिकार है, ऐसी प्रॉपर्टी को क्या बोलेंगे हम लोग, अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोलेंगे। इट इज़ कॉल्ड अनऑब्स्ट्रक्टेड, इसे अनऑब्स्ट्रक्टेड क्यों बोला जा रहा है, because the accrual of the right, जो अधिकार का उत्पन्न हुआ है, जो अक्रू हुआ है, ठीक, to it is not obstructed by the existence of the owner. इसका इस बात को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि ओनर का एग्जिस्टेंस है कि नहीं, वहाँ पे उस मामले में, उस प्रॉपर्टी में उस चाइल्ड का, उस कोपार्सनर का बाय बर्थ राइट आ जाता है, इसलिए बोला वहाँ पे कोई ऑब्स्ट्रक्शन काम नहीं कर रहा है। Thus the property inherited by a Hindu, कोई एक हिंदू पर्सन है जहाँ प्रॉपर्टी कहाँ से मिल रही है, from his father, father's father, it means grandfather, and father's father's father, it means great grandfather, is unobstructed heritage as regard his own male issue, that is his son, son's son और सन्स सन, यानी कि सन, ग्रैंडसन और ग्रेट ग्रैंडसन, इनके बीच में कैसी प्रॉपर्टी होगी वो, जहाँ पे इनका कैसा राइट होगा, अपने ग्रैंड, फादर या ग्रेट ग्रैंडफादर में ग्रैंडसन का राइट कैसे होगा? बाय बर्थ राइट होगा। वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन ऐसा कोई काम नहीं करेगा कि फादर है तो, तो उसका राइट नहीं है ग्रैंडसन का या ग्रेट ग्रैंडसन का। वहाँ पे डायरेक्ट बाय बर्थ राइट मिल जाता है, जैसे कि कोपार्सनरी में हम लोग पढ़ते थे, सहदायिकी में पढ़े थे, ठीक है। This right arise on account of their birth. ये राइट कैसे अराइज हो रहा है? बाय बर्थ ही हो जा रहा है, जन्म से ही हो जा रहा है। In the family and the male descendant in whom the property vest, जिसमें ये डिसेंडेंट जिसे प्रॉपर्टी ये वेस्ट हो रही है, आर कॉल्ड कोपार्सनर। वो कौन से होंगे? कोपार्सनर हुए ना, father, grandfather, great grandfather, up to हम लोग इंक्लूडिंग कर रहे थे थ्री जनरेशन और इंक्लूडिंग जिस पर्सन को कौन कर रहे हैं वहाँ तक फोर जनरेशन तक जा रहे थे। तो ये कौन है? कोपार्सनरी है। Thus the ancestral property in the hand of the last male owner is an unobstructed heritage. वो प्रॉपर्टी कैसी होगी? अनऑब्स्ट्रक्टेड होगी, जहाँ पे बाय बर्थ राइट होता है। जैसे एग्जाम्पल समझते हैं हम लोग, फादर है, फादर के पास कोई प्रॉपर्टी है, ठीक है, उनके हाथ में है, तो वो अनऑब्स्ट्रक्टेड कैसे होगी? इसके सन को वहाँ से एस वन है, फिर तो होता है एस टू होता है, एस वन और एस टू का राइट कैसे होता है? क्योंकि ये तीनों कौन है? कोपार्सनर है। यहाँ पे कैसा राइट होगा? बाय बर्थ राइट होगा, जन्म से ही अधिकार होगा। तो ऐसी प्रॉपर्टी का नेचर कैसा माना जाएगा? अनऑब्स्ट्रक्टेड। यहाँ पे फादर जीवित और ना जीवित से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इनका प्रॉपर्टी में कैसा राइट है? जन्म से ही राइट है। तो ऐसे क्या बोला जाएगा? अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज बोला जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल लिखा हमारे पास देखने को मिलता है, A inherited certain property from his father, ठीक, two son born to A, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक, A inherited certain property from his father, A ये है, ये फादर है, ठीक है, ए को कुछ प्रॉपर्टी मिली किससे? अपने फादर से मिली, ठीक। Two son born to A namely M और N are coparcener with the A, A के दो सन है एम और एन, ऑब्वियस सी बात है ये क्या है? ये कोपार्सनर्स हैं, ठीक है, विद ए के साथ एम और ए क्या है? कोपार्सनर है, क्योंकि ए के सन कौन है? एम और एन। फिर M and N will acquire an interest by birth in the ancestral property possessed by A, obvious सी बात है एम और एन का कैसा है? कोपार्सनर है, बाय बर्थ राइट हो जाएगा ए की प्रॉपर्टी में, ठीक है। Thus the property in the hand of A, जो प्रॉपर्टी किसके हाथ में है? ए के हाथ में प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी कैसी होगी? अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज, क्योंकि एम और एन का राइट कैसे है? बाय बर्थ है। तो यहाँ पे existence of the father is no obstruction, कि फादर एग्जिस्ट है इसका कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है। जो फादर से एक प्रॉपर्टी मिली, जो हाथ में आके प्रॉपर्टी आई, वो कैसी प्रॉपर्टी होगी? एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है, अनऑब्स्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी हो गई। ए का कोई एज ऑब्स्ट्रक्शन काम नहीं कर रहा है, क्यों? क्योंकि एम और एन का बाय बर्थ राइट उस प्रॉपर्टी में आ जा रहा है, ठीक है, acquiring interest by birth in the property. तो ए के पास जो प्रॉपर्टी होगी उसका नेचर कैसा होगा? उस प्रॉपर्टी का नेचर होगा अनऑब्स्ट्रक्टेड यानी कि अप्रतिबंधादया, यानी कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, यानी कि कोपार्सनरी प्रॉपर्टी, यानी कि पैतृक संपत्ति। तो इस तरह के दो प्रॉपर्टी बताई गई किसके द्वारा, Mitakshara लॉ के अकॉर्डिंग। एक है सप्रतिबंधादया, दूसरा है अप्रतिबंधादया, ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज और अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। दो तरीके की प्रॉपर्टी बात की गई है किसके द्वारा, Mitakshara लॉ ऑफ स्कूल के द्वारा बताई गई है। ऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज में क्या हम बात कर रहे थे, यहाँ पे एज ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा था, यहाँ पे बाय बर्थ राइट नहीं आ रहा था और यहाँ पे वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं था। जब तक कि लास्ट ओनर सर्वाइव कर रहा है, जब तक उसकी डेथ नहीं हो जाएगी तब तक वो प्रॉपर्टी डिवॉल्व नहीं होगी। ठीक, वहाँ पे last owner as a obstruction काम कर रहा था। वेयर एज अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज में क्या है, जो प्रॉपर्टी कोपार्सनर से मिल रही है, इन शॉर्ट अगर बोले टू द पॉइंट, कोपार्सनर मतलब फादर्स, फादर्स फादर्स और फादर्स फादर्स फादर, यानी कि फादर, ग्रैंडफादर और ग्रेट ग्रैंडफादर से जो प्रॉपर्टी मिल रही है उस प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलेंगे, अप्रतिबंधादया, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी और कोपार्सनरी प्रॉपर्टी। ये दो तरीके का क्लासिफिकेशन बना बताया as per the Mitakshara law of school. जबकि दया भागा में कहा कि कोई डिफरेंस नहीं होता, चाहे वो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी हो चाहे वो सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी हो। ठीक है, फिर इसके बाद हमारा टॉपिक आता है कि classification of property under joint family property. Joint family की अगर प्रॉपर्टी को हम देखेंगे, क्या क्लासिफिकेशन अंडर हिंदू लॉ में करेंगे तो दो तरीके की प्रॉपर्टी की बात आएगी वहाँ पे। एक है जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी या कोपार्टनरी प्रॉपर्टी, जॉइंट फैमिली की प्रॉपर्टी, और दूसरा पढ़ेंगे हम लोग सेपरेट प्रॉपर्टी। अभी तो स्पेसिफिक हम लोगों ने देखा था Mitakshara के अकॉर्डिंग सप्रतिबंध, अप्रतिबंध, दे ऑब्स्ट्रक्टेड और अनऑब्स्ट्रक्टेड हेरिटेज। अब हम समझेंगे कि हिंदू लॉ में अंदर हिंदू लॉ प्रॉपर्टी को क्लासीफाइड किया गया एज अ ज्वाइंट फैमिली की प्रॉपर्टी, जिसे हम लोग कोपार्सनरी प्रॉपर्टी बोलेंगे, जिसे हम लोग एंसेस्टर प्रॉपर्टी बोलेंगे। वो कौन कौन सी प्रॉपर्टी होगी जिसको हम लोग ज्वाइंट हिंदू फैमिली की प्रॉपर्टी में, कोपार्सनरी प्रॉपर्टी में या एंसेस्टर प्रॉपर्टी की कैटेगरी में इंक्लूड करेंगे। वो कौन सी प्रॉपर्टी होगी जिसे हम लोग सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी या सेपरेट प्रॉपर्टी की कैटेगरी में रखेंगे। जो हमारा टॉपिक है नेक्स्ट, इसके बाद ये जो Mitakshara का क्लासिफिकेशन ऑफ प्रॉपर्टी में पहला पढ़ते हैं हम लोग as per the Mitakshara law के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी का कैसे डिवाइड किया गया है, और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे ज्वाइंट हिंदू फैमिली में जो ज्वाइंट हिंदू फैमिली की प्रॉपर्टी है और सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, जो सेपरेट प्रॉपर्टी है, दोनों में क्या डिफरेंस है और कौन-कौन सी प्रॉपर्टी को इन कैटेगरीज में हम लोग रखेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। जैसे कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है तो कौन सी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को हम लोग रखेंगे कि कौन से रिलेशन से, जैसे मैटरनल ग्रैंडफादर जो प्रॉपर्टी है, ऑब्वियस सी बात अभी हम लोगों ने पढ़ा मैटरनल ग्रैंडफादर की प्रॉपर्टी कैसे होती है, it is an obstructed heritage, वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन काम कर रहा है तो it is it is a not a ancestral property. इसी तरीके से हम लोग पढ़ेंगे कि, कि at the time of the partition, की पार्टीशन के टाइम पे जो प्रॉपर्टी मिल रही है उसका नेचर कैसा होगा, whether it is a joint Hindu family property और अ सेपरेट प्रॉपर्टी और a property which is in a blended stock या thrown in a blended stock या क्रिएशन के द्वारा जो प्रॉपर्टी मिल रही है, इन सब प्रॉपर्टी का नेचर कैसा होगा, whether it is a joint Hindu family property और अ कोपार्सनरी प्रॉपर्टी। ठीक, इन चीज़ों को हम लोग आगे वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। Thank you.